अच्छा लग रहा है मैं हम अब आप शुरू कर सकते हैं 11 बच के हैं आप सभी को मेरा नमश्कार नातन धर्म कावेश की और से आप सभी का मैं स्वागत करती हूं नई शिक्षा निती 2020 के संदर्व में भी ए और बीस्की से लिए अड़ी विषय के पैठ्वपर पाठ्व क्रमों होजै करने जा रहे हैं और फडिये इस पैठ्वायजर्चा का मुख्य बिंदू यह रहेगा कि जो हमको परिäंप्त है प्रासंगिक है उप्योगिता पौल है या कोई जीवन रिस्टी परदान हम करते हैं इसके माजन से या सवक्षाओं का समाना हम जो करता है तो यह नई शिक्षा निती जो है मगटना पून जो अन्तिवैश्चिक शब्ध हम प्युक्ष करते हैं क्या उसके अन्चूव Luck सही उतर रही है सही दिशा में हम चल रहे हैं यह बहुत सारी ऐसे प्रशन हमारे सामने हैं नई शिक्षा, नेती और हिंदी विशे और आज के जो हमारा वातावर्ण है वर्तमान में जैसे शिक्षा की अवशक्ता है, हिंदी उसको कैसे पून कर रही है, तो उसकी उपयोगिता, सार्थर्थता, वो कितनी संगत है, कितनी विवहार परक है, तो इस तरह से हम आज करेंगे, तो अब यह हमें क्या दर्शन देती है? अवाज आ रही है, सर? जी जी आ रही है, क्लिएर है, मनोज को लगेर था कि अवाज क्लिर नहीं, तो कि इस समाजिक द्रिस्टी, आर्थिक द्रिस्टि, राजमेतिक त्प किस तरह हम हिंदी पाठ्य क्रम को उपयोगी बना सकते हैं एक दृष्ट्री परदान कर सकते हैं उट From again the डिस्ट्री परदान करते हैं हम जो शिक्षत क्लीजगत हैं वह इसके बारे में क्या सोचता कि हम क्याएं तुम का किस तरही एपने लिए और विद्यार्थियों के लिए संगत बनाना है, या इसमें कुछ और हमें करना चाहिए, यह जितना है वो बहुत अच्छा है, हम इसको किस तरह से अपने विध्यार्थियों के साथ जो है रख सकते हैं ताकि वातावन जो है अध्रिक वातावन जो विभार परक है, उप्योगी हो, सार्थक हो, संगत हो तो यह हमारे मुखे बिंदू रहेंगे आज के इस परिचर्चा की अध्यक्षता कर रहे हैं पुर्ख्षेतर विश्विद्याले पुर्ख्षेतर से जुड़े हैं हमारे साथ उनका भी मैं स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ, जो जहरे मैं सामने देख रही हूँ, डॉक्टर हेरमल सिंग जी, किरम पुनिया जी, पुनंतलवार जी, रेखा शेरमा जी, और इस सारे कारेक्रम के सुत्रधार हैं, डॉक्टर अभिना भी दी, उन्होंने इससे पहले संस्केत विशे पर चर्चा की थी, शैदा आप लोगों ने उस चर्चा में भाग लिया हो, हम उसमें जुड़े थे, और उस चर्चा के बाद काफी कुछ हमें लगा कि समय समय पर इन के चर्चा होती रहनी चाहिए, बहुत सारी फल परिचर्चा को भी वही सुत्रधार हैं इसके, तो सबसे पहले मैं उन्ही को आमंत्रत कर रही हूं कि वो अपना जो उन्होंने नई शिक्षानेति ہिंदी विशे के पाठ्यकरम पर चर्चा के जो उन्होने आधार रखे हैं, जो बिंदु रखे हैं, उन पर विस्तार से आपको साधुवाद इस बात के लिए कि इस तरह के विशे के लिए साहस जुटाना और उसको क्रियानविन करना ये अपने आपने एक बहुत बड़ी चुनौती थी सीधे बिशे की ओर अग्रसर होते हुए और जॉक्टर प्रोफेसर सुभाष सैनी जी का कॉलिज की ओर से स्वागत करते हुए और बाकी सभी जुड़े हुए लोगों का स्वागत करते हुए मैं सीधे बिशे की ओर अग्रसर होना चाहता हूँ कि ये सही है कि कुर्पशेत्र विश्व विद्याले में हर्याना गौर्वर्मेंट में न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू की, सबसे पहले लागू की, लेकिन जिस वक्त ये लागू की गई, उस वक्त जल्दबाजी में कुछ चीजों का जिन्हें हमें ध्यान रखना चाह सांजा करूंगा. देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जब आप एक इतनी बड़ी देशवर में पॉलिसी लाने जा रहे हैं, नीती लागू कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से उसके विशे में खूब विचार पूर्वक, खूब विचार होना चाहिए, विस्तार प कर रहे हैं, तो कम से कम हमारा विभाग जो है वो एक open house discussion करें, सभी लोग अपने खर्चे पे आएं, चर्चा करें, और सुझाब दें, और जो भी उसमें उपयोगिता पूर्ण, जो कि आप अपने screen पे देख पा रहे हैं, चार बिंदू उसमें रखें हैं, कि उसकी उपयो स्लेवसिज हैं, उनमें अभीष्ट परिवर्तन करें, और अपने विशर को सुप्रतिष्टित करें, और प्रभावी बनाएं, और निश्चित रूप से जब आप ऐसा स्लेवस बनाते हैं, तो उसमें तीन पक्ष रहते हैं, जो कि आप इधर अपने y-axis पे देख पा रहे ह और युक्ति रीजनिंग उसमें बहुत important है, कि हमें क्या हमारे स्लेवसिज में ये reasoning और युक्ति जो है ये विद्यमान है, और हमारा अनुभव क्या कहता है, कि पिछले 75 वर्षों में जो हम स्लेवस पढ़ाते आ रहे हैं, उसमें को परिवर्तन की आवश्यक्ता थी या न ही चर्चा कर चुकी है, इस विशे पे. इसमें आगे की सारी बात करने से पूर हूँ, मैं सीधे सीधे आप लोगों के साथ बात करना चाहता हूँ, कि ये निया स्लेवस बनाया गया है, और इस स्लेवस में निश्चित रूप से बोर्ड आफ स्टेडीज के द्वारा सारी अपचारिकना पूरी की गई होंगी, और लेकिन अगर बोर्ड आफ स्टेडीज इतना साहस कर लेता है, कि वह सभी हिंडी के अध्यापकों को बुला करके एक चर्चा करते कि भई क्या पेक्षाएं हैं आपकी और क्या लगता है, तो मुझे लगता है वो एक जादा सार्थ तक बात होती, खूब सारे सुझाब आते और खूब सारे उसको मन्थन होता और हम हिंडी विश्य को ज्यादा सुप्रतिष्टित और प्रभावी बना पाते, लेकिन चलिए, अभी हमारे पास जो उपलब्ध स्लेवर्स है, यूनिवर्स्टी की साइट के उपर, वो इस तर तो ज्यादा समय मैं नहीं लेना चाहता है, लेकिन ये छे विशय आपके सामने हैं, दूसरा प्रियोजन मुलक हिंदी और हिंदी गध्य, हिंदी साहित्य का इतिहास, रिति काल तक और मध्यकालीन हिंदी का विता, हिंदी साहित्य का इतिहास, आधुनिक काल तक और फिर उ पर हमें विचार करना होगा और कृफ़े इस बात को बिलकुल इस अर्थ में ना लें कि यह कोई आपते करने वाली बाते हैं या इसमें कोई दोष्ट निकालने वाली बाते हैं अईसा कुछ नहीं है केवल एक दृष्टी विक्सित करने की बात है और वो इन प्रश्णों पर आधारित होगी, जो मैं आगे आपके साथ चर्चा करूंगा, ये पूरा स्लेवर्स है, हमने इसको आप लोगों के साथ शेर भी कर लेंगे, और आप लोग पढ़के भी आए होंगे, मैं ऐसी उमीद करता हूँ, ये छे के छे जो समेस्टर हैं, उ ये कुल मिला करके है, अब आप इसको देखिए, कि जब आप New Education Policy के बारे में बात करते हैं, तो वहाँ पर सबसे पहले जो स्लेवर्स के बारे में आप चर्चा करेंगे, वो ये है कि किस तरह के मनुश्य हमें अपेक्षित हैं अपने स्लेवर्स से, ये एक मूल भूत इस तरह के institutions हैं, इनके बीच में जो New Education Policy में हिंदी से, हिंदी के स्लेवर्स से हम अमारी मेक्षा है कि किस तरह का व्यक्ति हम चाहते हैं, जो समाज है, निश्चित रूप से उसमें आपके पास दो उत्तर हो सकते हैं, एक उत्तर गुड और स्मार्ट बाला हो सकता है, जो उ और उसके बीच में जो कल्यान था कि हम प्राप्त करें, तो कुल में लाकर के हिंदी के जो पाठे करम है, उससे हम एक प्रग्यावान पुरुष और जो की आगे समाज का कल्यान कर सके, ऐसी हमारी अपेक्षा है, थोड़ा सा और इसको आगे हम बढ़ाएं, तो इस हिंदी क स्लेवस को जो हम युनिवस्टी में पढ़ा रहे हैं, इसमें अगर आप देखें, तो एक और तो योग है और एक और शेम है, योग का मतलब है कि जो प्राप्त नहीं था, उसको हम प्राप्त करना चाहते हैं इस पाठे करम के माध्यम से, और जो प्राप्त कर लेंगे, उस हैं, एक अभ्युदय की डिवल्प्मेंट क्या होगी, और दूसरा निश्रेयस जिसे आप बियाटिचूड कहते हैं, इंग्रेजी में कल्याण, और उस सबसे होगा क्या, अगर हम स्लेवस को इन तीन चीजों पर आधारित करें, पैमाने बनाएं, तो एक है अकादमिक संस् स्लेवस से यह अपेक्षा है, दूसरा संसिबल पर्सनलिटी जिसे सत्व्यक्तित्व कहते हैं, हम लोग अपनी भाशा में, और तीसरा जो है, वो पैमाना क्या है, समाज मंगल, तो यह तीन पैमाने हमारी चर्चा के रहेंगे, इस सारे स्लेवस को उपर चर्चा करने के लि अधिये कि इस हिंदी पाठ्यक्रम का धेय लक्ष, यह यहां स्क्रीन के ऊपर देखिए, क्या आजीवी का प्राप्ति और आत्मशंसी करना है, यह सबसे मुख्य प्रश्न है, कि आजीवी का प्राप्ति विशय करा पाएगा या नहीं करा पाएगा, और दूसरा आत्मशंस सेलफ एस्टीम जिसे हम कहते हैं वो और इसी संदर में आप ये अठारा प्रश्ण और इसके साथ जोड़ लीजिए कि जब आप बनाते हैं स्लिवर्स तो क्या इन अठारा प्रश्णों पर हमने विचार किया और तदनुकूल हमने बनाया या जब 1996 में हमने स्लिवर्स जब ए इसका भला किया और किसका नहीं लेकिन इन अठारा प्रश्णों को आप देखें कि उपयोगिता पूर्ण क्या ये स्लिवर्स है पाठेक्रम सार्थकता उसकी प्रासंगिकता वर्तमान परिस्थितियों के प्रति उसकी अनुकूलता है आजीविका वैचारिकता जीवन दृ जीवन पद्धती, छात्रों के प्रति जवाब देही, छात्रों का व्यक्तित्व निर्मान और फिर जो उद्योगिक और समाजिक उसकी प्रतिष्था है उसकी उपलब्धियां इस पाठेक्रम से रूचिर्ता, आकरशन, स्मार्ट और डाइनमिक जिसे कहें आप अग्रसर् प्रशन है कि इसकी मार्केट डिमांड क्या होने जा रही है, तो कुल मिलाकर की अठारा प्रशन है, जिनके आधार पर हम इसको मुल्यांकित करने का प्रयास करें, और मैं ये फिर कह रहा हूँ कि ये ना तो कोई आलोचना का विशय है, ना कोई आपतियां या दोश निकाल करने का है, ये केवल ये है कि अगर हम कोई सुझाब दे सकते हैं, और हम इस हिंदी के तुरती अगर निष्ठा बंध हैं, और हम चाहते हैं कि इसकी सुप्रतिष्ठा हो और ये प्रभावी विशय बने, तो इन विश्यों को हमें चर्चा करनी है, विचार करनी है, ये जो स अच्छे कारण ये था कि मैंने इसके उपर दो बार काम किया, एक बार पहले जो है हम लोगों ने सर्वे वर्क किया, क्योंकि स्लिवस बनाते हुए अगर हमने सर्वे वर्क नहीं किया, हमने ये नहीं देखे कि पुराने स्लिवस में क्या गुणदोश थे, तो फिर मुझे ल कामों का नभीकरण चाहते हैं, ये हमने चात्रों से किया था, और पहली बार में 400 लगभग चात्रों को हमने वो किया था, इंट्रिव्यू, उसके बाद फिर हमने लगभग 1525 लोगों का ऑनलाइन सर्वे किया था, ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, मैं केबल दिखा रह अच्छा और सुखद रहता, तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि 1525 हमने लोगों का सर्वे ऑनलाइन किया, और इसमें जो है, ये कितने सारे राज्य हैं, आंतर प्रदेश से लेकर हर्याना तक पंजाब सारे इंक्लूडिड है, और इसमें हर तरह के लोग अध्यापक, विद प्रदेखें, तो आप बड़े हैरान होंगे कि लोगों की अपेक्षाएं क्या हैं और हम क्या पढ़ा रहें, और चलते चलते आप ये देखते जाएं कि ये सारे प्रश्ण जो हैं हमने लोगों से पूछे और उसके आधार पर जो हमने निशकर्ष निकाले, वो ना उस तरह की उनकी रूची होती है, तो वो जो उन्होंने करना था कि हमने जो Board of Studies में डिसकस कर लिया और वो आपके representative हैं और इसे बात सारी समाप्त हो गई, बात अब भी समाप्त हो सकती है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी अगर हमें लगता है कि हम हिंदी के प्रति इस भारक के प्रति निश्ठावान लोग हैं और कटिबद्ध हैं हिंदी को सुप्रतिष्टित करने के लिए, तो मुझे लगता है कि इस सारे विशे के उपर एक बड़े खुले मन्द से चर्चा होनी चाहिए, बिना किसी पूरवा ग्रह के, और जो जात्रों का ह हित्व जिससे देश का हित्व हो, जिससे समाज का हित्व हो, और सबसे अधिक, जिससे हमारे व्यक्तित्तों का, हमारी जिए, बुद्धी का विकास हू, अगर ऐसा सलिवस अगर हम डिजाइन करते हैं, तो मुझे लगता है कि हम बहुत बड़ा एक काम कर पाएंगे, अब ये जब प्रशन आते हैं तो निश्चित रूप से कुछ मेरे अपने भी प्रशन हैं और उसके बाद हम खुली चर्चा करेंगे, आप लोग अपने अपने सुझाव दे सकते हैं, प्रतिक्रियाइं दे सकते हैं, टिपनियां दे सकते हैं, हिंदी को लेकर के एक जो मेरे मन में हमेशा एक प्रशन रहा है, कि हिंदी के अपनी वैचारिक आधार भूमी को कैसे हम परिभाशित करें, क्योंकि जब आप अंग्रेजी के बारे में बात करते हैं, तो उनके अपनी पूरी पूरी परंपरा है, और वो अब्रहमिक रिलिजन से भी आ रही है, और ग्रीक किया है, तो उस संदर में हिंदी का जो बोलने का, लिखने का और विचार करने का जो तरीका है, उसमें काफी परिवर्टन आया है, और उससे व्यक्तित्व भी बिखरा है, अब ये बातें सिद्ध करने के लिए तो एक अलग विचार बिने में हमें करना पड़ेगा, लेकि तिसरी जो इसमें बात है, कि हम हिंदी या संस्पित के लोग, क्या अन्य विशे के लोगों के साथ कभी हमने चर्चा की, कि तुम लोग कैसे सोच रहे हो, कौन से तुमारे विशेओं में विचार आ रहे हैं जिनको हम अपने विशे में लाए, या हमारे कौन से नए विचा करना चाहिए तीसरा हमारे जो विद्यारती हैं जो सबसे महतोपूर्ण बात है और मैं यहां पर अपनी बात समाप कर रहा हूं और उसके बाद मैं आप लोगों को आमंत्रित कर रहा हूं सभी लोग निर्भाय भाव से अपने बात रख सकते हैं कि क्या हम अपने पाठे क्रमों के माध्यम से छात्रों को कभी कोई सर्वे करने के लिए आलोचनात्मक टिपणिया करने के लिए आलोचनात्मक लेख लिखने के लिए प्रेडिक कर पाएंगे या उनको केवल हम इसी से काम चलाते रहेंगे, कि भाई ये लो तुम को मैंने पोईट्री पढ़ाई थी, कविता पढ़ाई थी, अब इसका तुम अनुवाद लिखके आजाओ, अब ये बात मुझे बड़ी चंबित करती है, कि मैंने एक शलोक पढ़ा दिया, अब मैं उसी का उसको कह रहा हूँ, सरल के आधार पर तुम समाज का मुल्यांकन करो, तुम रामचरित मानस पढ़ करके तुम समाज के मुल्यांकन करो, राजनीती का मुल्यांकन करो, कुवेरनात राय को पढ़ करके तुम समाजिक, सांस्कृतिक मुल्यांकन करो, ये तो कोई विशे हो सकते हैं किसी भी प्रश्ण पार सरलार्थ लिखके आजाओ और तुम्हें फिर मैं दस में से पांच और छे या आठ जो भी दिने हैं वो नंबर दे दूँगा इससे कैसे कोई विखास कर सकता है हिंदी का अच्छातर इतना प्रभूत होना चाहिए कि वो राजनीती के उपर अपनी राय रखे समाजिक का एक आलोचनात्मक चिंतन कर सके वो नई फिल्मों के उपर टिकणिया लिख सके इस तरह कि बहुत सारी बाते मेरे मन में थी तो जो मैं आप लोगों के साथ सांचा करना चाहता था बाकी आप लोग विशे विशेशग्य हैं मैं तो हिंदी का उस तरह से विशे विशेशग् से लेकर के और कई सारे लोग ऐसे जिनको समाने रूप से नहीं पढ़ाया जाता मैंने उन लोगों को भी पढ़ा है अच्छे से पढ़ा है और फिर धीरे-धीरे मेरी जब मैंने हिंदी के कई नौवल्स जो आधनिक जिनको आप कहते हैं उनको बढ़ा और उनका जो मुझे कथे और विशय सामगरी मुझे लगा कि ये प्रभावित नहीं कर पा रही और ये अपनी बात हमने ही कह पा रहे हैं ये केवल एक अंग्रेजी का उपर से जो स्ट्रक्चर हमारे उपर हावी हो गया है हिंदी के उपर तो फिर मैंने उसको पढ़ना छोड़ दिया बहुत कम पढ़ता हम तो कुल मिलाकर के मुझे यही आप लोगों से निवेधन करना था अब आप लोगों के लिए ये सारा का सारा जो विशय है खुला है आप सभी लोग अपने मंद से आप जैसा अनुभव करते हैं महसूस करते हैं आप लोग अपनी टिपणी कर सकते हैं प्रतिक् लगता है लेकिन निश्चित रूप से अकादमिक स्तर्प है ये एक अपेक्षा तो आप सभी से हई है कि अकादमिक को ध्यान में रखते हुए ही हम जो भी चर्चा करें बादशित करें वो रखें तो ये मंच खुला है मैडम पेजे जो भी इसमें से या डॉक्सा पहले अग सब्सक्राइब करने के लिए अन्म्यूट कर लीजे सर आप अपने को तैन्यवाद डक्टरा स्तोस्ट जी मेरी आवाज आ रही है आपको जी बिल्कुल स्पष्ट है आपने बहुत ही बढ़िया तरीके से बात और साथियों को कहने के लिए और जो पूरा एक स्लेबस की उन सब बातों के उपर बहुत यच्छे तरीके से आपने बाचीत रखी है और अपने अनुभव भी, ओब्जरुवेशन भी और थोड़ा रिसर्च भी उन सब चीजों के होने से ये थोड़ा और भी अच्छा बन गया है जहां तक हिंदी के पाठ्यक्रम की बात है और यद इसमें जो अभी जो आपके सामने है ये तो यद्यपी पुराना है क्योंकि पहले कुरुक्षेतर इन्वस्टी में ये जो चयन आधारित क्रेडिट पद्यती CBCS जिसको बोलते हैं वो था और इस साल से NEP लागू हुआ है वो अलग है उसका फोर्बेट अलग है उसका जो जो यूजी सी की तरफ से आया और जिसको कुरुक्षेतर इन्वस्टी ने डॉप्ट किया उसमें ये बात आपकी पीड़ा मेरे ख्याल में जितने भी सिक्षक इसको बनाने में शामिल रहे होंगे सबकी है कि उनसे राय ली गई के नहीं ली गई वो उप्युक्त थी के नह करना है और जितनी बुद्धी समय और प्रक्रिया में जो सिस्टम अलाव करता है मेरे ख्याल से हर टीचर ने आपकी स्पीड़ा को अपने अंदर दबाए रखते हुए या उसको अपनी कैपिटल बना करके पूंजी बना करके स्लेबस का निर्मान किया है वो जो आपने बा बनते हैं आप भी इसी उसके हिस्सा है कि हम सब एक व्यवस्था के अंदर ही काम करते हैं लेकिन जितनी भी हमें छूट है जितनी भी हमें चीज है मिली है एनिपी लागू हो के ना हो उसका स्वरूप और स्ट्रक्चर क्या हो और उसके लिए हम पहले से कोई इस तरह की प् उसमें काफी चीजें होती हैं पेचीद की जिसकी अपनी रूचियां होती हैं वो करते हैं और मेरे ख्याल से अपने तोर पे जिस तरह का हमारी विवस्था है उसमें विद्यार्थियों से और हमारे जो साथी कुलीद होते हैं उनसे जितनी संभव होती है या जितनी तोर पर चीजे निभाई है यदि आप इसी पाठेक्रम में ही देखें कि जो निर्देश दिये गए हैं कि एक विद्यार्थी से क्या अपेक्षा है कि यह पढ़ करके वो क्या सीखेगा जो आउटकम है हर पेपर का उपर दिया गया है इसका लक्षय क्या है और यदि इस कर रहे हैं यदि उसमें पाठ अधारित प्रश्णों की आप बात करेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि निर्धारित जो रचनाया उसकी विश्यवस्तु उसकी मूल संबेदना और उसका रचना सोस्थो प्रासंगिक्ता जो आप कह रहे हैं कि उसकी यानिकी अकैडमिक ब जहन किया कि नहीं किया इसके लिए भी आप पूरे निर्देशों को देखेंगे कि इसमें जो पाठ बोध के आधार पे अलग-अलग क्योंकि अलग-अलग तरीके के सलेबस हैं पोईट्री में अलग तरीके से सवाल पूछे जाते हैं और जो गद्यमेहल एक यह में काम करते हैं कि है यक समय सीमा है पढ़ाने की बी विद्यारति के स्तर की उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए कि जो महत्रा है और उसको कैसे रखा जा impacto उसके इंदर एक विध्यार्थी के व्यक्तित्व का निर्मान भी हो उसके अंदर उसकी बुद्धी का विकास भी हो और वो अपने तरीके से इस समाज की सचाईयों को ग्रहन करने विशलेशन करने के काबिल भी हो जाए एक द्रिस्टी आकार भी ग्रहन करे और इसी से यदि वो कोई रोजगार बना सकता है अपना या जो पहले से रोजगार संधर्ष में भी यह पाठ्यक्रम उसकी मदद करें यह सब चीजें अपने तरीके से इसमें ध्यान रखे गई हैं जो कुछ बाते आपने कही हैं कि वह मतलब वह आपकी मान्यताएं हैं और उसमें समय समय पर परिवर्तन होते रहना चाहिए कि यदि कोई नई बात आई है त अब ना तो हम उस परंपरा को छोड़ सकते हैं पूरी तरीके से और ना ही पूरी तरीके से उसको जो उसका सही स्वरूप है इतने कम समय में उसको बता सकते हैं यह इतना बड़ा विश्य है हिंदी अलग से ही मध्यकाल पे और अधुनिक काल पे हिंदी भाशा पे हिंदी स पहत्य की जो अनेक्विधाइं हैं वहलों जो हमारी और फिर हिंदी Subject के ऊपर जो एक अत्रिक भार है वहाइ है मुल्य निर्मान का जिसको हम कहते हैं कि सारे साइन्स के हों यह कोमर्स के हों यह सोछल साइंसिज के यह एक उन विश्यों से सारा लोड जो है वो संस्कृत हिंदी पंजाबी इन भाशाओं पर आ जाता है तो यह अपेक्षा की जाती है कि जो एक अच्छे नागरिक बनाने के लिए जो प्रियास होने चाहिए वो भी इने के जरिये ही पूरा किया जाएगा जबकि वो सभी विश्यों की वो बात होती है तो इस तरीके से इसी चीज के बीच में एक पाठ्यक्रम बनता है इसी उसके उपर लेकिन मैं यह कह सकता हूं कि जिस तरह से आपने बताया कि जैसे चाहे फिल्में हो चाहे कुछ हो यदि आप पूरा सलेबस देखेंगे हिंदी क जिस तरीके से जितना जितना समय मिलता है उसको पाठ्यक्रम का उस तरीके से कि कम से कम यदि विशैसज्यता ना हो एक सनात्त के विद्यार्थी को तो कम से कम परीचे हो जाए कि विशैसा नाधी हासिल तो यह मतलब बहुती विशद बात है युदि हम एक एक उस पर जाते हैं लेकिन थोड़े परीचे के तोर पे विद्यार्थी से यह देख्षा करते हुए उस तरह की बाते हैं बाकि हमारे साथी जुड़े हुए हैं अभी इन साथियों को यह स्लेवस पढ़ाने का मोका नहीं मिला क्योंकि हो क्या रहा है कुरुक्षेतर इंवस्ट्री में जो दो साल पहले हमने स्लेवस बनाया था करोना के दूरान यह जो आप देख रहें जो आपने शेयर किया है प्र और फिर कैंपस के बाद अगले साल वह फिर कोलेजों में चला जाए तो यह सलेवस अभी कोलेजों में नहीं गया है अभी यह सिरफ यूनिवर्स्टी जो हमारा कोलेज है जो इंस्टिचूट बन गया है उसी के विद्यार्थियों ने पढ़ा है और उसी के अध्याथकों पढ़ाया है नया सलेवस है यह हिंदी का तो उनके जो अनुभव हैं यदि उन साथियों में से कोई यहां पर हो तो वो जरूर बताएगा कि इसमें वो किस तरीके की जो नई विधाएं हैं या नए साहित्यकार है या नए तरीके से जो दृस्ति है कि कैसे हम अपनी परंप को साथ में लेते हुए एक जो अधुनिक ज्यान है उससे भी जुड़े रहें तो इसका प्रयास जरूर है अब यह बहुत सारी चीजें जैसे भीमराव अंबेटकर ने समिधान के बारे में कहा था कि आप कितना ही अच्छा आप उसको बना लीजिए कितना ही अच्छा नहीं है तो उसका रिजल्ट कुछ नहीं निकलेगा अंत्ता हर स्लेवस की परिक्सा क्लासरूम में होनी है हर अध्यापक अपनी द्रिश्टी से अपने ही मकसदों के साथ अपने ही जो वातावरण है उसमें उसको पढ़ाता है और जो विद्यार्थी उसके पास आते हैं व इसलेवस एक दो फीडियों के बीच में कर समबाद का आध्याक जरिया है जी जिसके माध्यम से वो उस Grace को दहरण करता है अपने समाज को देंस सीख आह और इसके बीच में होता है अध्यापक स furnaceर LauSmilich ए वो इसलिए ना इन सब चीजों के बीच प्रभाव शीलता क्या होगी तो वो सब चीजों के साथ ही हमें बात करने की जरूरत है जो हिंदी के अंदर जो बच्चे आते हैं स्कूल से कॉलेज में अंग्रेजी में भी यह हालत है कि हमें उसकी मात्रा ठीक करने के लिए ही हम बचे हुए हैं कि उसको किस तरह से उसका उचारण ठीक कराएं या किस तरीके से उसको उसकी वर्तनी सुद्ध लेकन कराएं जो की एक पांचमी तक का या ज्यादा से ज्यादा दसमी तक का काम हो जाता है बिल्कु बिल्कु ठीक है रहे हैं जो स्कूली सिक्सा जिस तरीके से बरबाद हुई है और वहां पर जो हिंदी की स्थिती है वो एकदम जब कॉलेज में आता है तो उस अध्यापक के उपर क्या बनती है और यदि आप नोवी में पढ़ाने वाले हिंदी दियापक को पूछे वह तो उसका भी यह उप्तर होगा कि जो पीछे से बच्चा रहा है कि हमारी समस्या यह कि उसको हम आगे कैसे भेजें तो यह जो इस चीज के बीच में तो पूरी हमारी जो सिक्षा प्रणाली है उसी के एक बिंदू के तोर पे मेरे ख्याल से पाठ्यक् में ही है तो इसलिए उसकी क्वालेटी और उसकी रेलिवेंस और उसकी मोडरिनिटी या उसकी जो हमारी ट्रेडिशनल हेरिटेज और वैल्यूज उन सब को साथ लेके चलता है कि नी चलता है बड़ी जरूरी बात है सलेबस में यह गुंजाईश होने चाहिए कि हर अध्या हुए जितनी कोशिश हुई है वो की है और मुझे पूरा विश्वास है साथी लोगों के पास जब यह पाठ्यक्रम जाएगा तो यह जरूर महसूस करेंगे कि कुछ हम उनको तैयारी करनी पड़ेगी साल से हमारा पीजी का जो पाठ्यक्रम है वो स्कॉलेजों में जा रहा कि जो खुद का नमीनी करन है पाठ्यक्रम के साथ वह बहुत जोर मांगता है वह बहुत उसके लिए जरूरत होती है कि फिर से हम एक विद्यारती बन करके उस पाठ्यक्रम को पढ़ें और नए वैल्यूज के साथ पढ़ें तो यह बाकी ठीक है मतलब एक प्रक्रिया है सिक्षकों में यह बात जाए कि नया करना और पुराने पाठ्यक्रम को नई तरीके से पढ़ाना निदि बातें बिल्कुद बहुत बहुत पूर्ण बात है फ्र कोई बीच में जरूरत हो गी तो मैं जरूर इस सारी परषड़चा को जो है उसका सार संक्षेट तो आप ही करेंगे लेकिन अभी हमारे साथ मैडम सुधा महला जी वो कुछ कहना चाहती है और उसके बाद डॉक्टर जैप्रकाश गुप्ती जी लेकिन मैडम सुधा इससे पहले कि मैं आपको अमंत्रिक करूँ एक चीज डॉक्षा मैं और दिखाना चा करेंगे बच्चे मुल्यांकन करेंगे इस तरह का हमने सारा के सारा यह डिजाइन किया था तो लेकिन वह तो चलो वह कोई शिकायत वाली बातें भी नहीं है और यदि आप यदि आप हिंदी का इन निर्देशों को देखें कि उसमें कैसे दे जाएं आप उसको पढ़ें त तो आपका मेरे खाल से दिल गदगद हो जाएगा जी जी मैंने देखा वह अच्छा लगा यह वाला बाकि अभी नए वाला भी मैं देख लूँगा उसको भी पढ़ूँगा चलिए डॉक्टर सुधा महिला जी कि अपने हाथ खड़ा किया हुए है कि अपने को अन्म्यूट कर लें कि यदि कोई अपना कोई भी विक्ति अपनी बात कहना चाहता है तो कहें बिना संकोच के कहें तो खुली चर्चा है और आप सभी अकाद्मिक रुचीर बाले लोग हैं हेलो हां जी मैं अपना परिचय दे देगे परिचय दे देगे और फिर बात रखें जी सभी का नमस्कार मैं सुदा महला कुछ शेत्र विश्विधालाय में संगीत नरित्य विभाग में प्रद्यापी का हूं और जो यह नया सलेबस है एन एपी का सुभासकर जी ने जो कहा है आप मेरे कहने की वैसे तो कोई आफशकता नहीं है क्योंकि इनों ने ही बनाया है यह हमारे चेयर परसन तो है और गुरू सुमान है हम कुछ समस्या यह समद्धी तो जो होती हम इनके पास जाते हैं और उनको सीखते हैं जो यह नया सलेबस है जो आपने यहां पे लगाया हुआ है तो इसमें 120 और 30 यह 500 का बताया है हमारी नस्टी में जो लगा हुआ है स्लेबस वो भी डेट सोक है लेकिन वो प्चेते प्चेते दो भागों में बटा हुआ है जी दूसरी बात यह है कि यहां पर जो स्लेबस लगा है हिंदी इंग्लिश और पंजाबी तीन जो भासाएं है बीए के बीए के स्टूडेंट को उनमें से एक भासा का चयान करता है गिए पर लगा होगा है हिंदी में इंग्लिश में पिचासान का वो उसका चयान कर सकता है इन पेपर के अलावा जो यह सलेबस लगा हूँ है इसमें एक बात यह है कि इसमें बच्चा कहीं गरामीन इलाकों से कहीं बच्चे आते हैं उन्होंने सुरू से हिंदी में शिक्ष्य प्राप्त की हुई होती है आगे जाके उन्हें इंग्लिश में बहुत दिखते हा जाती है व इस विशे के चुनने के लिए जैसे वो हिंदी को यह आगे बढ़ाते चले जाएं जैसे संगीत के विद्यारती है मुख्य रूप से उनका संगीत में होता है इसलिए उनकी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं हो पाती लेकिन हिंदी विशे को चुनने वो क्या है वो पास हो जाते हैं और उनका विशे तो होता ही संगीत है क्योंकि वो प्रैक्टिकल विशे में इतने ज्यादा होते हैं कि वो मैंटली मानसिक स्थर पर वो इतना नहीं पढ़बाते क्योंकि एक जैना जब कोई आप हो जाता है दूसरी तरफ से वो नीचे चला जाता है क्योंकि वो सारा दिन प्रैक्टिकल कारिया करते हैं बजाने का गाने का लेकिन वो बौदिक स्थर पर इन विशे हो पर इतना ध्यान नहीं दे पाते क्योंकि बच्पन से हम बच्चों को इंगलिश मीडियम में भीज देते हैं यह तो आप जानते ही हैं लेकिन हिंदी को इतना बच्चा पड़े नहीं पाता करिया किचस की बच्चा इस में चला जाता हैं वह फिर फिर अबस पैसे लगटा किष्ट को पाताые व्ह Одन वह चीज करता हैं तहलता है यह जब पाकीज करता है कहीज जती आखमाने निहें कुछा आग हाइग को चीज कर देता हैं कई निग शमानते हैं गात्व्त के अंदर में उसके एक उप्षिन मिलेगा, बियांती का बच्चा भी है, उसको इस वीशे को चैन करने का मोगा मिल रहा है, वे इंग्लिस भी इंग्लिस सो देख को नहीं है, पच्चपन से कर रहा है, इसमें वो बच्चा मेरम, आपके आवाज कट रही है इसमें कुछ नहीं है, पोल्टिकल का बच्चा कमिस्ट्री ले सकता है, फिजिक्स भी ले सकता है, ऐसे है, यह बिल्कुल खुला है जी जी, चलिए यह तो ठीक है, आपकी बात से मैं सहमत कर रहा है कि मैं बहार ही बैठी हूँ, ओपन उनस्ट्री में, यह भी छूट है है, हमारे विश्वी डहले में, कि आप बहार टेमपस में कोंगी चलो, यह तो और भी अच्छी है, यह सुवित कर चाहिए, चाहिए मैं इसलिए साम जाड़ में, हाँ कि इस स्लेबस के अंदर हमारा नीप के अंदर है, मतलों कि बहुत ज्यादा चूटा है, हंदी को विक्रित करने का बहुत बड़ा रहे हैं, कि हिंदी के लिए बहुत, इस स्लेबस के स्प्रिजिन, जोड दिया गए है पर हमने ऐसा ही लगा दिया कि नी बंद लिखेगा ज़िए कभी तब करेगा जी मैं आपकी बात से बिलकुल सहमत हूं कि नवाचार और नवनमेश के लिए बहुत अपनी मर्जी से उसकी फिर हम एना उसकी क्रेटीबल्टी रेखेंगे उसकी चिनात्म के लिए क्या है और लेकर है हमारी जी कोसर भालेगा तरहेंगे उसके कुछ कि करते हैं कोशें नहीं थे लेकिन हम बच्चे हो आप एना सूप्ची आएंगे पढ़ने भाल करेंगे इसमें पढ़ने लगा हुआ है है आभी फर्स्ट एयर है हमारा लेकिन अब हमने इसको दो हम और थोड़ा नहीं है ठीक है मेरम और धन्यवाद हो आपका आपने अपन हमारे साथ प्रोफेसर जंग बहादूर पांडे जी हमारे साथ जुड़े हैं ये बड़ी प्रसंता की बात है देश विदेश में उन्होंने भमन किया है और हिंदी के जो उन्होंने दाइत्व ग्रहन किया हुए है उसके लिए वो साधुवाद के पात्र है और बहुत साहित एतिहास उन्होंने हिंदी को लिर के लिखा है तो उनकी बात भी हम बीच में सुनेंगे लेकिन उससे पूरो डॉक्टर जैप्रकाश गुप्त जी हमारे साथ जो की निरंतर हिंदी के लिए जो आग्रह रखते हैं और हिंदी की शुद्धता और हिंदी में जो बिचार आत्मक्ता है उसके प्रति उनका हमेशा ही आग्रह रहा है उनसे मेरा निवेदन है कि वो अपनी बात हमारे साथ सांचा करें कि दॉक्ता आप अपने को अन्म्यूट कर लें सभी को नमन मेरी आवाद आ रहे हैं जैप्रकाश गुप्त मूल रूप से शिक्षा से एक चिकच्चक किन्तु हिंदी के पती आग्रह मेरा बहुत समय से प्रारंभ से ही कि राष्ट्र भाष्ट depends कि विचार मंच यहां पर हिंदी और हिंदी के माध्यम से भारतिय संस्कृति और भाषण और संस्कृतिके माध्यम से राष्ट्रवाद इसके प्रती छेतना जागृत करने का ये एक मंच जो 22 वर्ष्षव यह अंबाला में रुप से कारियत है कि मैंने सुना वक्राष्ट तोश्ची आपको और मैं आपके हिंदी के पती वैसे तो यह जो गोश्टि है यह तो है यह हिंदी के पाठ्थेकर्म के लिए है और पाठ्थेकर्म के Seveena मुहें बहुत और नहीं है मैं इसके बाहरे में अधिक जयनकारी नहीं चुन कि और मैंने सुना कि अधिए क्या नहीं दिक नहीं है ई Bacon तो मेरा इस विशे में ये मानना है कि भाषा एक तो ये बात सबको समझ में आनी चाहिए कि भाषा केवल संप्रेशन का माध्यम नहीं है. की फिन्दी का आपना विचार क्या है कि जब तक वो विचार यदि हिंदी का विचार कीवल एक इधर-उधर से शब्दों को लेकर के एक भाषा बना करके वह एक संप्रेशन का माध्यम ही है फिर तो यह बाजारू हिंदी जो चल रही है वह सब कुषं ठीक ही है किन्तु क्या भाशा केवल एक संप्रेशन का माध्यम हो सकती है इस पर यदि हम विचार करेंगे तो निश्यत रूप से हम यह पाएंगे जैसा कि बस अब ने भी कहा कि अंग्रेजी की अपनी परंपरा है वो किस प्रकार से अब्रहमिक रिलिजेंस को लेकर के आती है भारत मे उर्दू की भी यह दिपी लोग ऐसा कह देते हैं कि उर्दू और हिंदी एक ही बात है किन्तु ऐसा नहीं है उर्दू जिन शब्दों को जिन इसलामिक शब्दों को भारत में लेकर के आती है और भारत में जिस प्रकार से वो स्थापित हो जाते हैं और हिंदी में जब तो अब मुझे नहीं पता कि यह जो syllabus बनाने वाले लोग है यह किस प्रकार से सूचते है विचार करते हैं कैसे सिलेबस बनाते हैं नई शिक्षानीती में भी मेरा आक्षेप ये है कि नई शिक्षानीती कॉलेज में क्या कर रहे हैं वो आप लोग देख रहे हैं नई शिक्षानीती में जो प्रारंभिक शिक्षा है उसका माध्यम मात्रिभाशा होगा ऐसा करके अग दिया गया संस्कृति मॉडल स्कूल मुझे नहीं पता कि अंग्रेजी के माध्यम से संस्कृति सिखाने का प्रयास यह क्या होता है क्या नहीं होता मैं नहीं जानता हूं कि संस्कृति को यदि जानना है तो अपनी भाशा के माध्यम से जानना चाहिए दूसरी बात यह है कि ज अपने शब्दों के प्रति आग रहना चाहिए सभी का आग्रह रहना चाहिए और हिंदी संस्कृत से शब्द ग्रहन करती हैं तो जो भी हिंदी के अध्यापन में जुड़े लोग हैं उनको इस बात पर विशेश बल देना चाहिए कि वे अपनी भाशा में संस्कृत विद्दों का प्रियोग करते ही उनके मन में जो भाव आएंगे उनके मन में जो सांस्कृतिक एक भाव पैदा होगा वो आगे उसको बच्चों में दे सकते हैं। अभी मैडम कह रही थी, अंग्रेजी माध्यम में शिक्षा और अंग्रेजी सीखते हैं तो हिंदी नहीं सीख पाते हैं। मेरा ये मानना है कि एक व्यक्ति, एक साधारण, एक सामान्य व्यक्ति अपने जीवन में तीन, चार, पाँच भाषाएं अच्छे से सीख सकता है। किम्तु शर्त ये है कि पहले वो अपनी भाषा को बहुत अच्छे से सीखे। उसके बाद अंग्रेजी सीखना कोई लंबी चौड़ी, कोई बड़ी बात नहीं है। लोग बाद च्छे महीने एक साल में अच्छे से अंग्रेजी सीख लेते हैं। ये जो अंग्रेजी माध्यम का जो रोग इस देश में है, ये जब तक रहेगा। और अभिभावकों का ये बल कि मेरा बच्चा अंग्रेजी सीखे, अपनी भाषा सीखे या ना सीखे। और बच्चों को दुद्मोए बच्चों के कान में अंग्रेजी के शब्द जो डालने की परंपरा इस देश में चल रही है, मुझे लगता है कि वो बहुत भातक है। और जहां तक साहित्य की और पाठ्यक्रम की बात है। सके जिससे वह अपने ऊपर भी गऊर्व कर सके जब उसका उसका ज्ञान अपनी भाशा में संपूर्ण होगा और और ग्यान होगा तो वो उसका सम्प्रेशन भी कर पाएगा तरफ्टर जय प्रकास्टी भाइब आपके सुझाव है निश्चतरूप से इन को भी हम ध्यान में रखें गही ही जब इसको हम इसका साभ संग्षेप करेंगे तो निश्चतरूप से इन बेश्षाँ को हम केंद्रित करेंगे इन बिश्षां के उपर अभी हमारे सात मैठम रेका शर्मा जी वो जुड़ी हुई है और वो अपनी बात कहना चाहते हैं मैंडम अपना परीचे देख करके आप अपनी बात रखें हाँ जी सर्फ मेरी आवाज आ रही है जी जी बिल्कुल हाँ जी आप सभी का धन्यवाद और इस कारेक्रम से हमें जोड़ने के लिए भी आपका की विचारत तो सुना और समझने का प्रयास किया तो मैं इस विशे में मैं डॉक्टर रेखा शर्मा डेवी कॉलेज अंबाला शहर से हूं हिंदी विभाग में कारे रथ हूँ मैं इस विशे में यही कहना चाहती हूँ कि यह जो सनातक स्तर पर पाठेक्रम का बदलाव किया गया है या नवीनी करण किया गया है यह मेरी दृष्टी से निश्चित रूप से सकारात्मक है और एक अच्छी पहल है क्योंकि बहुत समझने एक ही प्रकार का पाठेक्रम के आसपास भूमने की कारण हम सभी शिक्षक भी और विद्यार्थी भी उनी के आसपास उसी पाठेक्रम के आसपास रह गए थे और इंदी जो हमारी मातरी भाष्चा है राष्ट भाष्चा है राज भाष्चा है वास्तों में यह सिरफ विद्यार्थी को भाष्चा की साथ नहीं जोड़ती अपितूस को समाज, राजनिती, धाज, संस्कृती से भी जोड़ती है इसलिए यह पार्थेक्रम जो भी नया पार्थेक्रम है या पुराना पार्थेक्रम है उसको पढ़ते हुए अनायास ही विद्यार्थी जो है एक इन सब क्षेत्रों से जुड़ जाता ह राजनीती से भी धर्म से भी नैतिकता भी हमारी भाशा जो है एक नीतिवान भी बनाती है विद्यार्थी को तो ये एक बहुत अच्छी बात है तो जब ही हम हिंदी पढ़ाते हैं बच्चों को तो मेरा ये मानना है कि हम उसको एक तून व्यक्तित्व देते हैं भाशा की वर्ष से ही सनातक की प्रत्वम वर्ष से ही भाशा में व्याकरण का आश तीनों वर्षों में 6 सेमेस्टर्स में 6 की 6 सेमेस्टर्स में व्याकरण का थोड़ा थोड़ा भागिदारिता होने चाहिए उसका सलिबस होना चाहिए क्योंकि जो हमारे पास बच्चा आता है बी ए ये पास कर देने की जो सुविधा प्राप्त हो चुकी है उसकी कारण उसका भाषा ग्यान बिल्कुल शुन्ने होता है यकीन करेंगे कि मुझे अभी किसी कारेक्रम में एक महिला मिली जो की गौर्मेंट स्कूल की टीचर थी तो वो मुझे कहती कि विद्यार्थ्यों को हिंद फलदार व्रिक्ष को सीच रहे हैं आपने तो एक बीच को सीचा है तो जैसा पंचा पढ़ रहा है उसका आधार तो वही बनेगा बिल्कुल में आकर महा विद्याले में आकर वह बहुत ही प्रकान पंडित बन जाएगा यारी बज जाएगा इसमें तो मनलब सद्देहे वा नजरिये से वो जिद्दिगी को जी सके ऐसा होना चाहिए और व्याकरन का घ्यान वर्तनी का वर्तनी की शुधी इन सब चीजों के उपर भी ध्यान देने की आवशित्ता है बिल्कुल ठीक है जैसे हम बैंक में या कोट में जाते हैं कोट की जो भाशा है वहां के काग्जो में जो भाषा है उसमें उर्द्उ का प्रभाव है लेकिन जो हम डेंक में जाते हैं वहां देखते हैं फारम भरे जाते हैं उन फॉरम के उपर ली हिंदि अगर लिखी होती है तो किसी ही व्यक्ति को वह समझ में आता है फॉरॉब crimes क्या होता है कि वहां सबसे बड़ी बात है कि वो एक व्यक्ति को एक अच्छा संपूर्ण व्यक्तित्व को देने में अच्छा बदलाव है और एक अच्छा बदलाव है इसके साथ मुझे लगता है किसी और प्रतिभागी ने अपनी अगर कोई बात रखनी है तो जरूर हमारे साथ सांजा करें लेकिन उससे पूर्व एक बात मुझे ध्यान आ गई कि सुप्रीम कोट की एक जो निर्ने है जज्ज्मेंट है उसमें उन्होंने ये कहा था कि समिधान का अगर हिंदी रुपांतर जो होगा और ये बात मुझे बड़ी देर से खलती रही है लेकिन अभी मैडम की बात सुनते सुनते मुझे वो ध्यान आ गया तो मैंने आपके साथ ठांजा कर लिया तो जिस देश में हिंदी की मानेता सरवोच न्यायाले ही स्विकार नहीं कर रहा तो एक बड़ा अपने आप करके यदि कोई विवाद होता है तो उसमें अंग्रेजी में लिखा हुआ समय दान मानने होगा лекारे नहीं है लेकिन चलिए वह फिर कभी के संदर्भ हैं तो यदि किसी और की कोई बात है तो आप संग्षेफ में अपनी बात हमारे साथ सांजा करें नहीं तो मैं प्रुवेसर डॉक्टर जी डॉक्टर जैप्रकार्ची सरन जी अभी एक और सुप्रीम कोड की टिपणी है या वो जजमेंट है भाषाओं की संबंद में वो आई है कि हम तो नहीं सुधरेंगे हम तो अंग्रेजी में काम करेंगे लेकिन हमारा निर्णय भी अंग्रेजी में होगा लेकिन उस निर्णय का अनुबाद भारत की सभी सबसे बड़ा जिसको कुछ लोग ने आयले कहते हैं मैं तो ने आयले कभी कहता नहीं हूं वो ऐसा व्यभार करेगा तो उस देश में खूक्ष्टी भाषा का क्या होगा ठीक है हमारे साथ प्रोफेसर जंग बहादूर जी जुड़े हुए हैं मेरा उनसे निवेदन रहेगा कि वह अपने टिपनी जो है हमारे साथ सांजी करें इस विशे पर दौक साथ आप मेरी आ सिर अभी शेद वो नहीं जुड़े हुए हमारे साथ लेफ्ट होगे अच्छे जी मेरम अभी जै और देखिए जो भी अपनी बात हमारे साथ सांजा करना चाहते हैं अनीश जी मंजीत अब दुलके अपनी बात रखें कोई दिखत नहीं है हान जी नमस्कार में नमस्कार में जी आप दन्यवाद में सबसे पहले मैं डॉक्टर विजाई शर्मा जी को और संपूर्ण मैं हस्डी कोले जी कहूंगी मेरा मा विदल्य रहा है यहां से पढ़ाई की है आप सभी को सादर नमस्कार डॉक्टर सुभार जी है हिंदी विभाग के अधिक्ष कुरुक्षेतर विश्य विदल्य कुरुक्षेतर से हमको सादर परणाम करती हूं मैंने पूरी चर्चा सु तो अश्य ही किया गया है और सरकी मुझे आशुतोष ची परिखाल से बोल रहे थे उनकी एक बात बड़ी अच्छी लगी कि हिंदी का विद्यार्थी जो है वर्तमान में जो हो रहा है राजनीती में है समाज में है धर्म सभी में अपनी बात रखने में सक्षम हो जाए ऐस प्रयास जो है इस पाठ्यक्रम के माध्यम से किया जा रहा है तो ये बात मुझे उनकी बड़ी अच्छी लगी शिकायत कोई नहीं है अच्छा स्लेवस है और जब पढ़ाएंगे तब और निखार आ जाएगा पढ़ाने वाले भी निखरेंगे पढ़ने वाले भी निखरे और बस व्याक्रन का थोड़ा सा था क्योंकि प्रतियोगी परिक्षाएं जो होती है जी उसमें साहित्या के पैक्षा व्याक्रन को अधिक मेरे खाल से रखा जाता है और हिंदी तो ऐसा विशय है सर क्लेरिकल से लेके आई एस यूपी एसी तक हिंदी विशय जो है अपनी अलग पहचान रखता है और मतलब जरूरी है तो उस संदर्व को भी अगर देखा जाए कि जो प्रतियोगी परिक्षाएं है उनमें व्याक्रन को बहुत अधिक मेरे ख्याल से स्थान नहीं दिया गया तो वह अगर या एक अलग से विशय जैसे ऑप्शनल है वो हो जाए त तो बच्चे हिंदी की तरफ और अधिक आकर्शित होंगे और एक और मेरा व्यक्तिगत विचार ये था जी कि ऑप्शन में रख दिया गया हिंदी को जहां तक मैं समझ पा रही हूं कि जैसे लेंगविज है भाषाएं हैं उनमें से कोई भी एक लेले फर्स्ट सेहम में शायद यही है तो इंग्लिश लेले या हिंदी या पंजाबी या संस्क्रिट तो अगर आप सभी हिंदी के मैं तो वह चोटी हूं आप सभी से आप सभी हिंदी के विद्वान हैं मेरे तो आप इस बात को ओर अठिक समझते हैं कि हमारी हिंदी भाषा अगर हम उसके लिए कुछ संघर्ष करना चाहते हैं, तो वह ऑप्शन में नहीं वहनी चाहिए थी, NEP में, और ये बात भी सच है सर, हिंदी हमारी मां है, हमारी मात्र भाषा है, हमारे देश की भाषा है, हमार अपने भावों को दूसरों के सामने अपने विचारों को व्यक्त करते हैं चाहे को इंग्लिश का भी प्रोफेसर है वो हिंदी में ही बात करेगा यह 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 हिंदी की शक्ति है हम जब तक हिंदी में बात नहीं करेंगे तब तक हम अपने भावों को दूसरों तक नहीं पहु तो यह मुझे तोड़ा सा इसमें कमी लगी है ऑप्शन में ना हो हिंदी उसका एक तरीका है मैं आप तो वह चलाक्षी वाला तरीका बता देता हूं उसके बार डॉक्टर जंग बहादूर जी हमारे साथ दुबारा चुड़ गए है तो वह अपनी रखेंगे और फिर इस सार कि उसका तरीका है कि आपने अपर से कहें कि सभी सेश्ट्री चौन है वह निश्चित कर दें जैसे होता है कि अंग्रेजी और इंडिकिंडी जम्राइasında फिक्स है अगर चार शाऑ जानुँपनी सा बहुत हैं उंपर हैं ज Statesौन और के लिए तो वो एक तोड़ है ठीक है ना कि अपने ही स्तर पे चाला की करें या कुछ भी इसी ही है विवस्ताओं में आपको जो है वो उठा-पटक करनी पड़ेगी नहीं तो यह इसको बदलना तो मुश्किल है ठीक है तो रस्ता मैंने आपको पज़ा दिया है जरूर जी ज सब्सक्राइब करते हैं मैं सादर जो है नमस्कार करती हूं धन्यावाद बहुत बढ़िया मंजीत और सबसे चीवाद ऑप्शन वाला जो है वो मेरे दिमाग में भी था कि अगर हम यह रखते हैं कि एक भाशा विद्यार्थी लेगा तो सबसे पहले तो घर वाले सोचते कि चीइए ने बच्चे को इंग्लिष आने चे तो बच्चांकि लेना भी चाहे कि इंग्लिष नहीं ज़्यादा अच्छे आती हिंधी में लला पर लेकिन घरवालों के दवाव रहता है कि बच्चा्स कृषब हिविध इंग्लिष सिखे ले हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी में से एक ले तो थोड़ा सा खत्रा हमें लग रहा है कि भाशा पर आशुतोष जी ने जो समाधान बताया वो तो कॉलेज के प्राचारिये और मनेजमेंट पर ही निर्भर करेगा वो कितना हमारी बात मानेंगे इसके लिए जरूर करना पड़ेगा और इकठे होके करना पर और यह जो हम आज चर्चा पर चर्चा कर रहे हैं इसी कि अधार शीला भी मैं मानती हूं कि हम सब इकठे होके अपने विश्य के को बचाएं और इस पर काम करें और इसको और उपयोगी जाएं पढ़ाने के ढंग से या स्लेबस के ढंग से किस तरह से हम इसको बच्चों के बीच में समवाद जो सुभाष सहनी जी कह रहे थे हैं करें वह वाकी वह बहुत महत्तपून रहेगा इस समय जो इनवीनी करना हो रहा है हम सब एकत्रित होकर इन सब बातों पर बात करते रहें तभी समाधान जो है निकलेगा और हम अपने आपको शर्शक्त भी समझेंगे इसके लिए तो अशुतुष जी अभी अपना पांडे सर को जो है अशुत करें लेकि एक बस बधाई दे दू जंग बहादर पांडे जी को उन और रांची विश्व देले के पूरव हिंदी अध्यक्ष हैं बहुत अच्छे वक्ता हैं और बहुत गहरी पैठ है हिंदी में हम उनको अमद्दित कर रहे हैं अपने टिप्री देने साधर नमन जी जी बहुत-बहुत साधुवाद है डॉक्षाब आपको बहुत-बहुत बधाई हो आपकी उपलब्धियों के लिए और निश्चत रूप से आपके इस विचार को हम सुनना चाहेंगे मुझे लगता है फिर डिस्कनेक्ट कर गए हाँ जी हाँ जी स्पष्ठ है तो डॉक्षाब आपकी जो विचार है वो हम आधुनिक जो वर्तमान कालिक जो स्लेबस है हिंदी का पाठिक्रम है उस पर सुनना चाहते हैं और फिर उसके बाद डॉक्टर सैनी चीचों है प्रोफेसर सैनी वो इसको कंक्लूट करेंगे इसक मानस भवन में आर्ज जन जिसकी उतारें आरती भगवान बारत बर्स में गुंजे हमारी भारती ओ भद्र बाव द्भावनी हे भगवती हे भगवते सीतापते सीतापते गीतामते गीतामते सनातन धर्म कॉलेज अंबाला शावनी के हिंदी विभाग के तत्वावधान में आयोज एक दिवसिये राष्ट्रिय संगोष्टी की अध्यक्ता कर रहे परमादर्निय डाक्टर बास्टी जी प्रोफेसर अमध्यक्ष हिंदी विभाग कुर्वत विष्ट जाले की अध्यक्ता आज के समारों के मुख आती थी परमादर्निय डाक्टर बिजय दक्ट सर्माजी पूर्व निदेशक हरियाना ग्रंत अकादमी पंच कुला कालेज के अचार्ज वाक्टर बिजय सर्माजी और इस संगोष्टी परमादर्निय आशुतुस अंगिरस जी सवाग है कि मैं आपकी संगोष्टी से जुन सका जब कभी आपके कॉलेज के त्वावधान में संगोष्टी होती है आप तोस जी अब ही रहती है जुन का आवसर प्रदन करते हैं मैं आप सब के प्रती जर्दे से तक्ड़ा ग्यावता हूँ नो बर्ष की मंगल कामनाएं दे रहा हूँ कि गनतंत्र दीवस के पावन असर के असकाल पाद आज 28 तारीको यह संगोष्टी राष्ट्रिय शिक्षा नीती की कि हिंदी पाक्ठ क्रम पर केंडित है। शिक्षा मनुस की मौलिक और सताओं में सरवाधिक महत्य पूर्ण है। मनुस की चार मौच पूर्ण भोजन, बस्त, अवास और सिक्षा। करम पूर्ण चार सिक्षा चौते नंबर पर है। मगर महत्व और प्रेनर के दिश्ट या प्रथम अस्थान की अधिकारनी है। भारत बर्ष में कई शिक्षा नीतियां आई। लेकिन तिन महत्य पूर्ण है। एक तो अठारा सो पैंतिस में लौड माकाली सिक्षा नीति आई। जो कि अग्षा आपकी आवास मुझे लगतार डिस्कनेक्ट हो गए। हाँ जी सर्ट डिस्कनेक्ट हो गया आउंका ना नेट की को अग्षा पंद्रह बीच सेकेंड और देख लेते हैं नहीं तो उसके बाद आप प्रोफेसर सैनी जी को आमंत्रिक करें इस सारी चर्चा का साथ संक्षेत और जो भी इसके उपर है और फिर उसके बाद आप धन् मुझे लगता है कि आमंत्रिक करें प्रोफेसर सुभाश्ची को आप साधर आमंत्रिक करें कि इस सारी चर्चा के उपर जो टिपनी है सार संख्षेप है और जो विभिन आयाम है उन पर वो अपना मत रखें और फिर उसके बाद आप आगे जो धन्यवाद है वो आप करें मैडम बीजे जी करें आप सुभाश सेनी जी आगे प्रोफेसर साब ने शुरू में बताया था कि इसमें पार्ट्यक्रम का जो है उनका बड़ा योगदान इसमें रहा है और जैसे कि रेखा ने भी कहा और हमें भी लगा कि काफी कुछ पार्ट्यक्रम में नया है अच्छा है और जैसा उनों ने कहा कि नमीनी कर्ण में हमारे सिर के बाल वाकि हमें भी थोड़ी लगा कि वो थोड़ी मेहनत करनी बड़ेगी हम लोगों को तो ये एक हम कहेंगे कि साकारात्मक दृष्टी का इस तरफ है कि कुछ नया होगा तो अच्छा होगा तो इस सारी चर्चा के लिए मैं समिक्षा के लिए आज के इस कार्यक्रम के अध्यक्ष प्रफेसर स्भाश्यानी जी से निवेधन करूंगी कि वो अपने टिपनी दे अध्यक्षे टिपनी धन्यवाद मैडम बहुत अ कोई निरंतर ये बंती हुई सड़क की तरह से है कोई अंतिम बात नहीं है हमेशा उसमें सुधार की गुंजाइश रहती है अब देखिए मैं जैसे हमारे दो तीन साथियों ने कहा रेखा मंजीत की व्याक्रण जरूर लगाई है अब हम उच्छ सिक्षा पढ़ा रहे हैं और हमसे अपेक्षा की जाती है कि जो प्लस टू तक या दस्वी तक पढ़ाया जाहिए वो उच्छ सिक्षा में पढ़ाया जाए इसी से हमारे स्तर का और हमारी सिक्षा व्यवस्था का एक अनुमान आप लगा सकते हैं कि हम कहां यह हमारी तो व्यभारिक बात है जो साथियों ने कही है बिल्कुल सही है लेकिन इसकी अपेक्षा यदि हम जो सुलेबस आठवी में पढ़ा जाना चाहिए या दस्वी में यदि उसको में या बीये का हिस्सा बनाएंगे तो हमारा स्तर नहीं उठेगा यह बात बिल्कुल सह ही है लेकिन क्योंकि मैटीरियल ही ऐसा आता है तो कोई क्या करेगा बाते सब ठीक हैं यह यह जो मानना है दूसरी बात है कि जैसे हिंदी के जो स्वरूप की जो बात है कि अंग्रेजी बनाम हिंदी या जो दूसरा जो डर है हिंदी अध्यापकों के दिमाग में हमेशा ही खासतोर पर उनके जो अपने वर्कलोड की ही वह सचिंता करते होते हैं कि जो स्मग्र व्यक्तित्व का जो विकास है या जो पूरी सिक्षानीती है उसमें वो किस तरीके से अपना योगदान करते हैं उस दिशा में जिसमें सारे जा रहे हैं उसकी बजाए हम अध्यापकों का जो वर्कलोड बढ़ाने का और ज्यादा से ज्यादा नंबर दिलवा करके विद्यार्थियों को आकरशित करने की जो योजनाएं और जो अपेक्षानी रहती हैं वो भी हमारी विशह को कमजोर करती है मैं यह कह रहा हूं आप थोड़ी सी एक ऐसी बात है कि कंपल्सरी जो इसमें रखा गया है क्योंकि यद्यपी वो ना मेरा विशह है ना आपका है कि जो टैंपलेट आया है उसी में हमें करना है पर यदि इसको आप देखेंगे कि हिंदी की इससे गुणवत्ता का विकास जरूर होगा मेरा ऐसा मानना है कि जो हिंदी पढ़ना नहीं चाहते किसी भाषा का विकास नहीं होता यदि भाषा में ज्यान की गुणवत्ता नहीं है रोजगार परक्ता नहीं है लोग उसको अपनाते नहीं है तो यह एक बात है जिस हमें इस बात से निकलने की जरूरत है ज्यादा से ज्यादा और यदि हिंदी भाशी क्षेत्रों में श्र paar पे भी शंदावों में दियों स्वारों हिन्दी वालों का दीवस है ये हमारे समधानिक दाय तो है ये सिरफ ऑनी की बात नहीं है तहीं के 3 संस्था चाहर प्रतिस्ठान का हर उसकी जुरूरत तो इसी तरीके से इस बात की भी जरूरत है एक तो बात मैं यह कहना चाहता था साथियों कि इस भाय से आप निकल लिए ऐसी कोई बात नहीं है हिंदी एक उसी तरह का विशह है अब आप यह मानिये कि पहले अंग्रेजी और हिंदी दोनों कंपल सरी है अब वो अंग्रेजी छोड़के हिंदी ले सकता है दोनों इक्वल हैं उसके अंदर मैं इसको इस तरीके से देख रहा हूँ यद्यपी जो आप कहा रहे हैं कि हिंदी कंपल सरी होने चाहिए वो एक डिबेट का विशह हो सकता है यह मेरा अपना विचार है इस बात को ले करके दूसरी जो यहाँ पर बात आ रही थी वो यह कि हिंदी का स्वरूप क्या हो यह समाज में भी विवाद का विशह है और कक्षा के रूम में भी विवाद का विशह है जो रेखा ने कहा कि यदि हम बैंक में जाएं तो वो जो हिंदी लिखी हुई है वो हमें समझ ही नहीं आ अब यदि मैं कबीर का वो आपको दोहा सुनाओं की संस्किरत भासा कूप जल और भाखा बैता नीर ये कबीर ने लिखा जब हिंदी बन रही थी तो इसको जहां से भी हिंदी अपनी शब्दावली ग्रहन कर सकती है देखिए अंग्रेजी एक ऐसी भाषा है जिसका पहला कव क्यूं क्यूं बन गई उसका क्या कारण है हर साल एक डिक्सनरी छपती है अंग्रेजी की जिसमें कितने ही सारी भाषाओं के शब्दों को वो अपना लेते हैं और अपना बना लेते हैं और हम दूसरी भाषाओं के शब्दों को कैसे चांट चांट के बाहर कर रहे हैं तो ह किसी भी भाषा का शब्द हम ले सकते हैं क्योंकि कोई भी शब्द हमारा बन जाएगा यदि वो शब्द जो है हमारे व्याक्रण के नियमों का अनुपालन करता हूं कितने सारे अंग्रेजी के शब्द हैं जो हिंदी में खप गए हैं जो हिंदी का अनुशासन व्याक्रणिक अनुशासन उन्होंने स्विकार कर लिया है या अर्बी के या फार्सी के या उर्दू के या किसी भी अन्य भाषा के जिनकी हम पहचान नहीं कर सकते रोटी शब्द है आप बताईए रोटी ना संस्कृत का है ना उर्दू का है लेकिन हर भारतिय रोटी खाता है जिस मेज पे बैठ के हम काम करते हैं वो किस भाषा का शब्द है और ऐसे अनेक तो जो भाषा जो शब्द हमारे भाषा के व्याक्रण के अनुसासन को मानने लग जाते हैं या मानने की गुंजाईश होती है वो उनमें ये युग्जिता है कि वो हमारी भाषा में आ सकते हैं ये उसकी एक पहचान है तो इसलिए जो शब्द हमारा अनुसासन मान रहे हैं, उसको हम बनाएं, हम उसके अंदर ढालें, मेरा अपना विचार है ये, तो हमारी भासा व्यापकता होगी, उसके अंदर वो बढ़ेगी, अब जो 600 साल में अंग्रेजी कहां पहुंची, और हिंदी सरहपा से शुरू होत उसमे सासन सत्ताओं का, रोजगार परकता का, नवीनी करन का, अनेक रिजन हैं, अनेक कारण है, लेकिन जो भासा की शक्षमता है, जो उसकी पूंजी है, वो तो उसकी शब्दावली ही है, उसका ज्यान का बंडार है, उसकी प्रिधी है, और वो प्रिधी, जैसे हमारे कह इते जैप्रकास गुपता जी कि वो सिरफ संप्रेशन का माध्यम नहीं होती वो सोचने के शक्ति भी होती है जो चीज संप्रेशन करना है विचार निर्मान का उत्पादन भी विचार उत्पादन भी भाशा में ही होता है और यदि हमारे पास सामगरी ही थोड़ी है तो हम कि सिर्ए से विचारों का निर्मान करेंगे उस साथ तो थोडा हिंदी को व्यापक होना पड़ेगा थोडा हिंदी को यदि हम देखेंगे कि संस्कृत में प्राकृत के कितने शब्द गई शंस्कृत भाषा का खुद का विकास कैसे हुआ यदि हम यही कहते रहें कि नहीं लोकिक संस्कृत छोड़ी आप गैदिक संस्कृत बोलिए कालिदास में कितने पूरा अभिज्यान साकुंतलम यहां अश्टोस जी बैठे हुए है आधी उसमें प्राकृत है संस्कृत साहित्या का आधा हिस्सा जितनी महिलाएं बोल रही है सकुंतला एक भी शब्द संस्कृत का नहीं उचारण करती है अभिज्यान साकुंतलम में वो सारा प्राकृत है तो ये जो भाषाओं की भारतिय भाषाओं की से लेन देन है भारतिय भाषाओं की एक दूसरे के साथ वो है उसी के तरक संगती में उसी के सहयोग में भाषाओं का विकास होता है और हिंदी का जिस तरीके से सम्मंध है सारी भाषाओं के साथ, यदि हम लोक से जहां पर भाषा बनती है, कोई भी भाषा अकादमियों में, विश्विद्यले के विभागों में या राजदर्बारों में नहीं बनती, सबको पता है, वहां सिरफ उसका मानफी करन होता है, वह एक एक जो वर्ग होता है, खास जिस जो समाज का बोधिक वर्ग जिसको कहते हैं, वो उसको अपना लेता है, तो यदि हमारी हिंदी भाषा का लोग के साथ सम्मंध नहीं है, और वो सिरफ संस्कृत निष्टता या जो सास्त्री जो शब्दावली है, उसकी तरफ हम जाएं वो सिरफ विद्वानों की भाषा बन के रहे गए, कितनी सम्रिद भाषा है, कितना सम्रिद ज्ञान है संस्कृत्ता, उसके यदि कारणों पर जाएंगे, तो उसमें भी हम ये पाएंगे कि जैसे जैसे हम नियमों को इतना कठोर बनाया गया कि खिड की हवा अंदर आने के रास्ते बंद हुए, ये भी एक कारण है उसमें, तो हमें हिंदी को निरंतर यदि विकास मान रखना है, निरंतर यदि उसको विक्सित होने देना है, तो उसकी लिए शब्दावली का स्वागत करने की जरूरत है, मैं श्यम ऐसा मैसूस करता हूँ, नहीं तो जो वो एक थ भागों की भाषा बनके रहेगी, वो सासन प्रसासन की भाषा कैसे बनेगी, जो नई-नई समस्याइं आ रही है, उन नई-नई समस्याओं पे निर्णा देने के लिए जिन शब्दों की जरूरत है, जो नई-नई प्रद्योग की आ रही है, उसको लोगों के साथ तालमेल बन जो देखो हिंदी प्रेम जिसको हम कहते हैं, वो सिरफ अंग्रेजी विरोध में नहीं होता है, हिंदी के विद्वान जो ये कहते हैं कि हिंदी राष्ट भाषा है या हम मात्री भाषा है, वो दूसरी कितनी भाषाएं जानने का प्यास करते हैं, वो संस्कृत ही कितनी जानते ये अपेक्षा करना कि दूसरा समाज हिंदी सीखे और हिंदी वाले दूसरी भाषाइं ना सीखे ये बात सही नहीं है हम जानते हैं इस बात को कि उसी भाषा ने तरक्की की है या उसी भाषा के विद्वान आगे बढ़े है जो दूसरी भाषाओं में जो ज्ञान उपलब्ध है उस भाषा को अपनी भाषा के अंदर उसको लेकर के आए है भारते इंदु हरीश्चंदर ने बिल्कुल ठीक लिखा कि आप सारी भाषाओं को पढ़िये लेकिन लिखी अपनी भाषा में यदि हमने बैन कर दिया यदि हमने प्रतिबंध ही लगा दिया दूसरी भाषाओं से जूरने का या किसी भी चीज़ का तो वह बात सही नहीं होगी संस्कृत निष्टा की अपनी एक जगह है लेकिन विकास का जो रस्ता है भाषा का जो मार्ग है वो लोकिक पत है लोक है यदि लोक से जिवन्त रिष्टा भाषा का नहीं होगा वही उपन्यास वही रचनाएं आदर पाई हैं चाहिए संस्कृत की भी हो जिनों ने भाषा है कि भाषा के प्रति हम किसी तरह का धार्मिक पुर्वाग्र है या संकिर्णता या दूसरे भाषाओं के शब्दों को ना आने देना इसकी वजाए उसकी व्यापक्ता जो कि हां हिंदी का व्याक्तरण है जो शब्द हिंदी के व्याक्तरण के अनुसासन को स्विकार करता उसमें ये छमता है कि वो हिंदी का बन जाएगा और इसी सूत्र को अपनाते हुए हिंदी भासा में ज्यादा से ज्यादा सब्दों को हिंदी का बनाएं बजाए इसके कि हम जितना जोर रोकने पर लगा रहे हैं उनको अपना बनाने में उतना जोर नहीं लगेगा हमारा क्यो मैं तो यही कहना चाहता हूं कि यह इस तरह की बातें चलती रहें और विचारों से ही एक विचार आता है फिर उसके विकल्प के तोर पे दूसरा विचार आता है और यह विचारों के निर्मान से ही इसी तरह के वाद विवाद से अनेक विचारों से नई बातें फिर उभर के आती हैं उसी में ही स्लेबस की ताजगी भी होती है उसी में इसमें पढ़ाने के तरीके भी बदलते हैं नई सोच भी आती है तो यह तूजो एक आइडिया की उसके एड़ाइजमेंट आती थी मैं बहुत उसको कहते हूं कि देखिये बात करने से भाद बनती है यह जो सूत्र है उसका कि बात करने से भाद बनती है कि हमें हर चीज पे बात करने की जरूरत है उसके स्वरूप पे उसके उपयोग पे उसकी प्रासंगिक्तर पे और भाषा जहां तक संस्कृति की बात है और क्या भाशा तो आप ये मानिये कि यदि भाशा ना होती तो मनुष्य ने कहां होना था वो उसी तरह से पस्वों की तरह चर रहा होता उसकी बुद्धी का जो विकास हुआ है पस्व पक्षियों से अपने आपको अलग किया है भाशा उसमें मनुष्य की अलग से क्या पैचान है कि उसके पास एक बुद्धी है और उससे विचार कर सकता है और विचार किसमें करता है भाषा में करता है कोई व्यक्ति बिना भाषा के एक लाइन सोच नहीं सकता है एक बात सोच नहीं सकता है तो भाषा को संप्रेशन का जरिया ना मानत करते हुए विचार निर्मान की सामग्री या विचारों की उत्पादन करता जब इस रूप में हम इसको समझेंगे तो उसी वही शक्षमता हमें हिंदी को देनी है जो हिंदी का समिधान है सर जो अधिकारिक हिंदी भाषा है समिधान की उसको पढ़के आप समिधान का कुछ भी समझ नहीं सकते हैं आप उसके अनुच्छेद पढ़ जाईए आपको कुछ समझ नहीं आएगा उस हिंदी को जन उपयोगी या जन उसको समझ ले उस भावना को वो करने की जरूरत है आप अधिकारिक जो समिधान की भाषा है वो इतनी नीरस है और उसमें कोई अर्थ ही नहीं निकाल पाएंगे जो हिंदी के मैं ये एक ऐसी बात कह रहा हूँ आपके सामने कि आप उस समिधान की भाषा को हम देखें तो सही कुछ आप समझ ही नहीं पाएंगे हमारी मजबूरी हो गई है बहुत सारे लोगों की जो हिंदी नहीं जानते अंग्रेजी नहीं जानते और हिंदी में उसको पढ़नी सकते तो ये जो संस्कृत निष्टा के कारण या हर शब्द की जड़ें वहां तलासने के कारण उसमें थोड़ा लोग के साथ जो प्रचलिक मुहावरा है उसको ढालने की मेरे ख्याल से जरूरत है और मैं तो यही कहना चाहता हूं बाकी बात्चित चलती रहेंग तो इसी एक छोटे उस पे मेरी प्रतिक्रिया को समझना भाषा के बारे में कभी अलग से बात होगी तो उसके पहलू है तो फिर कभी सही तो आपका बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत-बहुत धन्यवाद कि आपने इतना चायोजिन किया हमारे साथियों को जोड़ा जो को रेलिवेंट हैं यह मुझे सबसे दुख का कारण है कि उन नोट्सों को जला दो अपने लिखो कि उसी में ताजगी होगी वही आप नई पीड़ी को ट्रांसफर करें जो हमारे गुरू जी के जो नोट्स थे यदि वो अभी भी प्रासंगिक हैं तो हम काफी पीछे हैं फि जी करें धन्यवाद डॉक साब तो मैं मंत्रिक करता हूं डॉक्टर विजय शर्मा जी को कि वो धन्यवाद ग्यापन करें लेकिन उससे पूर्व एक बात मुझे आप के सांजी करनी है वो यह है कि देखें अंग्रेशी जो पिछले 600 वर्षों में विक्सित हुई उसका व्यापार तो व्यापार और अपनिवेशिक के प्रभाव के कारण अंग्रेशी विक्सित हुई और वहां पर जो विज्ञान जिस विज्ञान के हम बात करते हैं वो भी विक्सित हुआ तो वहां पर जिस तरह का समाज चर्च के अधीन रहा किंग के अधीन रहा वो बहुत संस्कृती परधान भाषा रही है इसलिए हमें अपनी जड़ के आत पर खड़ा हो करके अपनी जड़ को पकड़ करके उन सारे शब्दों को देखना है मुल्यांकित करना है कि वो हमें विक्रित ना कर दें हो ये रहा है कि उनकी भाषा के शब्द हैं, उन्होंने हमें विक्रित कर दिया, वो उस रूप में नहीं आए, जैसे ही मैं आपको बताता हूँ, दो धारन बहुत सरल से, एक है किंग शब्द, अग किंग का अर्थ आप राजा कर देते हैं, बिना ये जाने कि राजा का अर्थ किंग नहीं हो सकता है, क्योंकि किंग absolute मनार्क है, उसकी sanction आती है चर्च से, और वो he is not answerable to anyone, लेकिन राजा जो है वो उस प्रजा के प्रती उसका उत्तरदाइब हो है, और अगर उसकी प्रजा सुखी नहीं तो वो राजा होने के योग्य नहीं है, ये बड़ी स्पष्ट सी बात है, अब इन दोनों के संबंध को हमें स्पष्ट रूप से समझना होगा, और इसी तरह से स्वतंतरता और freedom शब्द है, आप अंग्रेजी में freedom की कोई परिभाशा इस तरह से प्राप्त नहीं करेंगे, और हिंदी में जो स्वतंतरता शब्द है, स्वतंतर शब्द है, वो है आप अपनी वेवस्ता, तो इन जो इन कारणों से जो हमने अंग्रेजी को हिंदी में इस तरह से ले आए हैं, उसके प्रती साफधान होना बहुत आवश्यक है, और नहीं तो हम विक्रिती में चले जाएंगे, जबकि हमारी भाशा संस्पृती की भाशा है, और डॉक्साब की ब जी को कि वो सभी का धन्यवाद ध्यापन करें, और फिर हम इस सभा को जो है वो पूर्णता प्रदान करते हैं, जी मैडम विजै शर्मा, धन्यवाद लबताश्यक दोश्ची, सभी ने हमारे साथ इस चर्चा में भाग लिया, में सभी का धन्यवाद करती हूं, और अपने विचार भी रखे, बहुत दिनों से हमारे मनमी इस चर्चा पर चर्चा को लेकर बात चल रही थी, सुभाष सेनी जी ने हमारे बहुत सारे शंशे दूर किये, जैसे नोंने व्याक्रण के बारे में बहुत अच्छी बात थी, हम MA और VA का जो स्लेबर्स पढ़ा रहे हैं, उ और इसी तरह से अंग्रे जी बनाम हिंदी के जो अनोंने बात किया, और हम जो डर रहे हैं कि यह जो ऑक्षन आ रहा है तेन भाषाओं का तो हिंदी कहीं, हम इसको कैसे बचाएंगे, उस पर भी में बहुत अच्छी बात की, कि संख्या की महता इतनी नहीं है, जितनी हमें भुनवत्ता के तरफ ध्यान देना चाहिए, तो बहुत अच्छा लगा इसी वज़े से चर्चा पर चर्चा करने से हम अपने आपको भी थोड़ा उच तरप लाते हैं, जो हमारे मन में शंकाइम होती है, वो दूर होती है, और हमारे काम करने में एक गती आती है, उत्सा आ होता है, तो आपने बहुत सारी चीजें ऐसी बताई है, और जो अभी आपी बार की बनती हुई सड़क की तरह होती है भाशा, बहुत अच्छी बात है, कि हम सब इसमें अपना थोड़ा-थोड़ा योगदान देंगे, और थोड़ा-थोड़ा जो आपने परिवर्तन हुआ उसकों कैसे बच्चों दख पहुंचाएंगे, क्योंकि हम बीच का काम करते हैं शिक्षक, तो हमें भी अपनी तैयारी करने में ऐसी चर्चा पर चर्चा से फुड़ा और बल मिलता है, शक्ति मिलती है, तो कर्मक्षेतर जो है वो विस्तृत होता है एक दूसरे से बात करने तो सबसे जो आप अभी कह रहे थे कि हमारी हिंदी भाषा जो है अधिकारिक भाषा जो है वो ऐसी है कि वाके हम उसको नहीं समझ पाते हैं और हमें यह सच भी ऐसा लता है कि उससे आसान तो पिर इंग्लिश हो जाती है हम हिंदी भाषी लोग के लिए यह बहुत बड़ी बात है कि भाषा हिंदी है लेकिन वो इतनी कठिन है कि हम हिंदी वाले ही उसको समझ नहीं पाते हैं और हम उससे किनारा कर लेते हैं और उससे ज़्यादा आसान इंग्लिश लग रही है हिंदी वाले को तो इसके उपर भी थूड़ा से चर्चा हम जरूर करेंगे भाषा ब अच्छा को हम जारी रखेंगे और विशे के साथ, भाषा के साथ, और हमारे ये सबी शिक्षिक साथ आज हमारे साथ जुड़े, सबने बहुत ही अच्छे से इसमें प्रतिभागिता की और बहुत कुछ सीखा होगा बहुत कुछ अपने आप में हमें बल मिला है और हम अगली उसके लिए सत्र के लिए अपने आपको तैयार करेंगे तो उसके लिए बहुत-बहुत धन्याबाद जिन्होंने और भी पार हमारे पास हिंद संगीति भाग से धी जै प्रगाश कुत्ता जी जबकि हिंदी एक हींदी से बहुत प्रें करते हैं और हमारे लिवस पे भी हमेशा आते हैं रास्ट वाशा विचार मंच हैं- तु इन्हों दोक्टर ही करते हैं पना पेशा इनका दॉक्टर का है तो जितने लोग मुझे यहां दिखाई दे रहे हैं एक बार कुने हम सब का मैं धन्यवाद करती हूँ और अगली चर्चा-परिचर्चा के लिए आपको मैं पहले ही निमंतर देती हूँ कि जब भी हम इस तरह की करें या आप करें हम एक प्लेट्पॉम पे ओन-लाइन इकट् होगा सबसे जादा धन्यवाद के पातर आज हैं वह सुतर्धार थे शांगीरस जिए प्रेना श्रों थे इस कारेकरम के और सच सारा इंच जो है उन्होंने संबाला और सारे प्रश्न भी उन्हों नहीं निकाले तो वह विशेष धन्यवाद के पातर हैं शब्दों की कमी है मेरे पास उनके लिए धन्यवाद रखने के लिए धन्यवाद प्रस्ताफ प्रस्तुत करने के लिए और जंग बहादूर पांड़े जी जिनको पुरा नहीं सुन पाई लेकिन आपके प्रयास की सराना करता हूं धन्यवाद सर आप जुड़े और आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करते हूं फिर किसी आपका वीडियो नहीं है एक अंद्रोट करेंगे कि जब भी वक्ता बोलें अपना वीडियो तो और रखें कि लोग देख सका हां बेरी आप इस तरह से हमारा मार्क प्रशास्त करते रहें और हमें बल परदान करते रहें और हम अपने कारे में जो है सक्षम हो सके जो भी आप नवीनी करते हैं अच्छे से बहुत अच्छा लगा बंगलम मंगलम शुब बोल रहे ते नहीं किया इनोंने जैहिंद्ध हम सभी अपने अपने स्वधरम का पालन करें याफक होने के नाते इनी सब सुखत भविश्य के लिए और हिंदी की सुप्रतिष्ठा की कामना करते हुए आप सब कर धन्यवाद करते हैं और इस सभा को यहीं पर हम पूर्णता प्रदान करते हैं धन्यवाद आप सभी का दाल दिया थे ना सिर लिंक डाला हुए सर्टिकेश्टी जी जी जी